Hello everyone, this is me Shivani Shivi और आप सबका स्वागत है मेरी यूट्यूब चैनल पे। सो, आज है संडे और संडे स्पेशल रेसिपी में मैं आप सबके लिए लेके आई हूँ ये बीन्स की सब्ज़ी। बीन्स यानी कि इसको हम हिंदी में बाकला की सब्ज़ी भी कहते हैं और इसमें ये सब्ज़ी के बहुत अपने ही बहुत ज़्यादा फ़ायदे हैं, वो भी मैं अभी आपको बताऊंगी क्या फ़ायदे हैं। इस सब्ज़ी से फ़ैट नहीं होता, ये तो बहुत ही चमत्कारी सब्ज़ी हो गई है ना। तो आज मैं आपको बीन्स यानी कि बाकला के बारे में बताऊंगी। इसमें कॉपर, सेलेनियम, जिंक बहुत मात्रा में होता है, इससे स्किन बहुत अच्छी होती है, साथ ही में ये पाचन क्रिया को भी बूस्ट करने का काम करता है। अगर आपको कब्ज़ की परेशानी है तो आप रोज़ बीन्स यानी कि बाकला की सब्ज़ी खाएं, ये कब्ज़ के लिए बहुत अच्छी है। तो ये कोलेस्ट्रॉल लेवल को भी कम करता है, इसमें मौजूद पोटेशियम भी अच्छी सेहत के लिए बहुत अच्छा है। बीन्स यानी कि बाकला की सब्ज़ी जो है प्रोटीन का भी एक बहुत अच्छा स्रोत है। तो ये जो बाकला की सब्ज़ी है इसके सेवन से अगर आप इसको रोज़ मतलब ज़्यादा से ज़्यादा इसका इसको खाते हैं तो एनर्जी भी बनी रहती है। जो प्रेग्नेंट वुमेन होती हैं उनके लिए भी ये सब्ज़ी बहुत ज़्यादा अच्छी होती है। मम्मी के लिए और बच्चों के लिए ये सब्ज़ी बहुत ज़्यादा पौष्टिक, उसमें क्योंकि इस सब्ज़ी में बहुत ज़्यादा पौष्टिक तत्व हैं, तो जो छोटे से बच्चे होते हैं और जो मम्मी होती है उन सबके लिए ये सब्ज़ी बहुत ज़्यादा अच्छी होती है। लेकिन आज कहीं ना कहीं हम हरी सब्जियां खाना भूल गए हैं, मुझे ऐसा लगता है, क्योंकि बाहर के जो फास्ट फूड हैं जैसे कि बर्गर, चाउमीन, पिज़्ज़ा, मोमोज़, गोलगप्पे, ये देख के मुंह में पानी आ जाता है तो हम हरी सब्जियां भूल जाते हैं और इसके फ़ायदे भी भूल जाते हैं। जबकि ये जो हरी सब्जियां हैं इनकी वजह से ही जो हमारी हेल्थ है वो अच्छी हो सकती है। बाहर का जो भी हम खाते हैं, जंक फूड, फास्ट फूड जो भी हम खाते हैं, उससे हमारी सेहत ख़राब ही होती है। उससे कभी मैंने किसी को नहीं सुना कि उससे किसी की भी सेहत अच्छी हो। तो मैं आपको यही सजेस्ट करूंगी कि आज से ही हरी सब्जियों का सेवन स्टार्ट करें। तो मैंने ये ली है लोहे की कढ़ाई जिसमें आयरन भरपूर मात्रा में मिलता है और मैंने डाला है एक चम्मच तेल। तो जैसा कि आप सब प्लेट में देख सकते हैं कि मैंने बीन्स कट कर ली है और ये है अदरक और लहसुन भी अच्छे से कट कर लिया है। और ये तेल हो चुका है अच्छे से गर्म, तो इसमें आप थोड़ी सी मेथी डाल सकते हैं, जो मेथी भी फ़ायदेमंद होती है, इसलिए मैं कोशिश करती हूँ थोड़ी सी मेथी डालने की भी। और ये डाला है अब मैंने इसमें लहसुन, लहसुन को भी अच्छे से फ्राई करेंगे, गोल्डन ब्राउन करेंगे। उसके बाद इसमें हम डालेंगे अदरक। लहसुन जैसे ही गोल्डन ब्राउन हो जाएगा थोड़ा सा, उसके बाद अदरक डालेंगे और अदरक को भी अच्छे से फ्राई करेंगे, इसको भी अच्छे से गोल्डन ब्राउन करेंगे। उसके बाद मैंने दो आलू कट किए हैं छोटे-छोटे, उसके बाद मैं इसमें आलू डालूंगी। ये आप देख सकते हैं कि मैंने इस तरीके से आलू कट कर लिए हैं और दो आलू हैं ये सिर्फ, आप तीन भी ले सकते हैं अगर आपकी सब्ज़ी की क्वांटिटी ज़्यादा है तो उस हिसाब से ही लें। और ये दो आलू कट करने के बाद ये मैंने इसमें डाल दिए हैं और इसे भी अभी मैं अच्छे से फ्राई करूँगी ताकि ये कच्चे ना रह जाएं।
तो अब आलू फ्राई हो गए हैं थोड़े से और इसमें मैंने ये थोड़ी सी आप जितना अगर आपको तीखा पसंद है तो आप ज़्यादा हरी मिर्चें भी डाल सकते हैं और अगर कम पसंद है तो चार से पाँच आप इसमें हरी मिर्च डाल सकते हैं। तो अब ये आलू भी अच्छे से फ्राई हो चुके हैं। अब इसके बाद मैंने ये जो बीन्स है, ये जो बाकला है, ये अच्छे से मैंने इसको धो के साफ़ करके अब सारी बीन्स मैं इसमें डाल दूँगी और इसे भी अच्छे से मिक्स करेंगे अच्छे से। और इसी तरीके से आप पहले तो इसे चलाते रहेंगे, चार से पाँच मिनट तक हम इसको इस तरीके से चलाते रहेंगे। जैसा कि आप सबने नोट किया होगा कि मैंने अभी सब्ज़ी में टमाटर नहीं डाले, क्योंकि अगर मैं वहाँ उस टाइम टमाटर डाल देती तो सब्ज़ी और आलू कच्चे रह जाते। तो मैं टमाटर को अलग से मेल्ट करूँगी। थोड़ा सा तेल लेके, तेल भी मैंने उसी कढ़ाई में से लिया और ये जो मैंने टमाटर को अच्छे से चॉप किया, उसके बाद अब मैं इसको अच्छे से मेल्ट करूँगी। तो ये अच्छे से मेल्ट हो चुके हैं और ये है हरी हल्दी, इसको घर पे ही कद्दूकस कर लिया है मैंने। और मैं हर, मैं कोशिश करती हूँ मैं हरी हल्दी का ही इस्तेमाल करती हूँ सब्ज़ी में, क्योंकि ये बहुत अच्छी फ़ायदेमंद होती है बाहर, क्योंकि केमिकल वाली चीज़ें ज़्यादा मिलती हैं। और ये एक चम्मच मैंने धनिया पाउडर डाला है। धनिया पाउडर डालने के बाद आप इसे अच्छे से मिक्स करेंगे ताकि वो अच्छे से टमाटर का जो भी पेस्ट बन रहा है वो अच्छे से उसमें मिक्स हो जाए, मसाले कहीं से भी फीके ना रह जाएँ। और अब इसमें मैं डालने वाली हूँ स्वाद अनुसार नमक। तो आप का, आप ना स्वाद अनुसार इसमें नमक डाल सकते हैं। इसको अच्छे से मिक्स करने के बाद मैं इसमें मटर भी डाल के इसको थोड़ा सा फ्राई करने वाली हूँ। थोड़ा सा आप मटर अच्छे से धो लें। कोशिश करें आजकल की सब्जियों को गर्म पानी से धोएँ। और इसको भी अच्छे से मिक्स करूँगी, अच्छे से अभी इसको भी फ्राई करेंगे। मुझे पता है कि आप सबके मन में ये क्वेश्चन होगा कि मैंने टमाटर पहले क्यों नहीं डाला सब्ज़ी में, मटर पहले क्यों नहीं डाली। तो मैंने इसलिए नहीं डाला क्योंकि आ, कहीं ना कहीं वो आलू थोड़े से कच्चे रह जाते हैं, सब्ज़ी कच्ची रह जाती है, तो that's why मैंने अलग से फ्राई किया। तो अब सब्ज़ी भी वहाँ पे अच्छे से फ्राई हो चुकी है और ये जो टमाटर भी अच्छे से मेल्ट हो गए हैं, ये भी अच्छे से पक गए हैं। तो अब इसको इस तरीके से हम सब्ज़ी के बीच में करके और इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे सब्ज़ी में, ताकि टमाटर और मटर का भी हमें भरपूर स्वाद मिल सके। तो अब इसको टमाटर डालने के बाद भी अब मैं इसको अच्छे से मिक्स करूँगी सब्ज़ी को। तो इसको मिक्स करने के बाद पाँच से सात मिनट के ढक के रख देंगे और जैसे ही सात मिनट पूरे होंगे वैसे ही थाली हटा के देखेंगे कि सब्ज़ी पकी है नहीं। तो यस, सब्ज़ी अच्छे से पक चुकी है, जैसे कि आप सब देख सकते हैं बहुत ही अच्छे से सब्ज़ी पक चुकी है। तो आप इसी तरीके से बहुत आसान तरीके से बीन्स की सब्ज़ी यानी कि bakla ki sabzi आप घर पे बना सकते हैं, जो कि बहुत ज़्यादा फ़ायदेमंद है। हेल्थ के लिए बहुत ज़्यादा फ़ायदेमंद है, बच्चों के लिए बहुत ज़्यादा फ़ायदेमंद है। अगर बच्चे नहीं खाते हैं तो उन्हें आप आ, रोल बना के दे सकते हैं, थोड़ा इसको और भी चटपटा कर सकते हैं और वो बहुत खुशी-खुशी ये सब्ज़ी ज़रूर खाएंगे। आप इस सब्ज़ी में लाल मिर्च का भी इस्तेमाल कर सकते हैं, क्योंकि मैंने हरी मिर्च डाली है, लेकिन आप इसमें लाल मिर्च भी डाल सकते हैं। तो I hope आपको आज का लेसन पसंद आया होगा, और अगर आया है तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। Okay, bye.